असलाम अलेकम CS610 GDB आया हुआ है 18-19 इसकी डेट है और टापिक आपको दिया हुआ ICMP प्रोटोकोल है और यह स्पेशली लोकल और वाइड अरिया में मैस्टिंग के लिए यूज के जाता है और मैसेज डिस्पले करने के लिए लोकल साहिद उने गलत बोला है वैन के लिए उसने बोला है तो उन ने बताया है कि इसके एरर रपोर्टिंग की वज़ा से काफी बच्चत हो जाती है लेकिन अगर फिर भी कोई बंदा को यूजर को हैकर जो है वो कोई ने कोई रस्ता ढूंड ले तो अटैकर जो है वो अट तो इसके लिए in your opinion which type of attack from the following can become the cause of inaccessibility of the target machine तो वो कौन है जो inaccessibility पे ले जाता है computer को एक तो उनोंने पिंग of flood दिया हुआ और एक तिया हुआ पिंग of death पिंग of death में आपको मैं बता दूंगे क्यों नहीं answer make the system crash मदलो system को मार दिया गया पिंग of death इस तरह और भी होते हैं sink of flood है ICMP flood है मतलब इनके different name है पिंग of flood मैंने एक जवे पर search किया तो मुझे एक बिलकुल same line मिल गई this calls the target to become inaccessible to normal traffic मतलब अगर आप यह चीज़ सर्च करेंगे last line तो आपको पिंग of flood ही answer मिलेगा पिंग of flood पिंग एक command है system की accessibility को check करने के लिए use करते हैं ICMP के अंदर यह सारे scenario लिखा हुआ है आपके सामने internet protocol आप इसको rewrite करेंगे सारे को दबारा लिखेंगे इनके synonym नी बदल लें synonym पे भी आप फास सकते हैं एक DOS होता है और एक DDOS होता है तो denial of service है और एक distributed denial of service होता है और पिंग जो है मेरा answer है पिंग of flood और इसकी reason है कि यह system को inaccessible कर देता है for normal traffic और पिंग of death क्यों नहीं है क्योंकि यह ping जो है यह make the system crash system crash कर जाता है तो मुझे जो answer मिला वह कुछ यही था आप लोगों के सामने इस मैं एक दफा फिर गुजार दूँ यह ऐसे ही आप कहते हैं हमने लिखना तो लिखेगा नहीं आप मैं आपको बार-बार कह रहा हूं कि यह same ना लिखेगा अपके number कट जाएंगे anyway दूसरे question पर चलते है ICMP can also be used to test different tools in your opinion which are the two most common tools that use ICMP for basic management and troubleshooting on a network इसका जिवाब मैंने देखा है handouts में यह handout है इसमें लिखा है using ICMP to test reachability तो यह एक ICMP के थरू कर सकते है using ICMP to trace a route तो यह इसका दूसरा काम है एक तीसरा काम भी है using ICMP for path MTU तो यह using ICMP किसके लिए लेकिन basic 2 की बात की है तो 2 में जो है वो एक तो पिंग है और दूसरा जो है वो trace route है trace route को use करते है basic के लिए उसके लावा और भी इसकी 8-10 और भी uses हैं लेकिन उन्होंने basic का पूछा तो आप basic में कुछ यही बताएंगे तो यह देखें another useful troubleshooting technique using ping to send ICMP eco request to entire network by using a broadcast address as the target host पिंग utility send ICMP को request तो फिर पिंग कैसे करते हैं वह उन्हें example के तोर पर लिखा हुए लेकिन आपने नहीं लिखना आपने सिरफ यह बताना है कि उसके बाद हम अगर बात करें और next one to trace route है basic tool of ICMP that useful when you perform network troubleshooting you can quickly determine if the expected route is becoming taken when something communicating or attempting to communicate with a target network device तो बहुत सारी चीज़े इसके related भी हैं कि आपने check करने trace route की command run करें तो आपको एक पूरा route पता चल जाता है send किसने का उसमें कितने route हैं कितने hope हैं कितने node है वह सारी चीज़े पता चलती हैं कहां पे कौन शी गड़बड है तो trace route and a ping is the answer तो इसको सही तरह लिख लिएगा font kindly सही रखा करें 4 to 5 से ज्यादा point ना लिखिएगा font 12 time new roman रखें trace route को search कर लें